वैसे में अगर आपके पास एक ऐसी बाइक हो जो बहुत ही अच्छा माइलेज दे दे। नमस्ते दोस्तों and welcome to our channel. कैसे आप लोग? आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ best mileage bike in India. आज जब महंगाई इतनी ज़्यादा बढ़ते जा रही है, वैसे में अगर आपके पास एक ऐसी बाइक हो जो बहुत ही अच्छा माइलेज दे दे तो ये आज के टाइम पर एक सोने पे सुहागा वाली बात हो जाती है। और हाँ, आज आपके साथ इस वीडियो के अंदर मैं ऐसी ही बेस्ट बाइक को शेयर करने वाला हूँ जिनका माइलेज बहुत ही अच्छा है अपने अपने क्लास के अंदर। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेट नहीं करते हैं एंड स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। तो नंबर 10 पर है होंडा एस पी वन सिक्सटी। ये एक कम्यूटर बाइक है और ये बाइक एक 160 सीसी की बाइक की कैटेगरी के अंदर सबसे बेस्ट माइलेज देती है। उतना ही नहीं, ये बाइक के अंदर आप लोगों को फीचर्स भी बहुत सारे और बहुत अच्छे मिल जाएंगे और ये बाइक दिखने में भी अच्छी लगती है, जिसके वजह से ये बाइक एक बेस्ट चॉइस बन जाती है। अगर आपको एक 160 सीसी की बाइक चाहिए जिसका माइलेज बहुत ही अच्छा होना चाहिए तो एस पी वन सिक्सटी में आपको 162.71 सीसी का एयर कूल इंजन मिल जाएगा, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 13.27 bhp का एंड 14.58 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। ये बाइक के अंदर 5 गियर्स है और ये इंजन माइलेज डिलीवर करता है 50 से लेके 52 के एम पी एल के बीच में। इंजन की रिफाइनमेंट बहुत ही अच्छी है और इसकी पावर डिलीवरी भी लीनियर है। साथ में होंडा ने इस इंजन में कुछ चेंजेस किए हैं, जिसके वजह से बाकी के सेम इंजन वाली बाइक के मुकाबले इसका माइलेज बढ़ गया है और इसका पावर थोड़ा सा कम हो गया है। इसका वेट है 139 केजीज का और आपकी सेफ्टी के लिए आपको ये बाइक के अंदर सिंगल चैनल एबीएस का ऑप्शन मिल जाएगा। एस पी वन सिक्सटी का latest on road price range है मेरे यहाँ पर one lakh and forty two thousand से लेकर one lakh and forty eight thousand के बीच में। Fully digital instrument cluster, LED headlight और होंडा का भरोसेमंद इंजन आपको ये बाइक के अंदर मिल जाएगा और लेने के बाद इसको मेंटेन करना भी सस्ता है। साथ में राइडर एंड पिलियन दोनों के लिए भी ये बाइक कंफर्टेबल है। ये बाइक सिटी कम्यूट करने के लिए तो बेस्ट चॉइस है ही, बट अगर आप लोगों को कभी कभार हाईवे पर भी जाना हो तो ये बाइक बहुत ही अच्छा चॉइस है। और हाँ, अगर आप लोगों का बजट थोड़ा सा कम है तो आप लोग होंडा यूनिकॉर्न के लिए भी जा सकते हो, जिसके अंदर आप लोगों को सेम इंजन मिल जाएगा, बट उसके अंदर फीचर्स आप लोगों को बहुत ही कम मिलेंगे और इसका प्राइस भी ये बाइक के मुकाबले थोड़ा सा कम है। तो चलिए अभी बात करते हैं नेक्स्ट बाइक के बारे में। तो नंबर 9 पे है बजाज सी टी वन ट्वेंटी फाइव एक्स।
ये एक कम्यूटर बाइक है और ये एक बजाज की 125 सीसी वाली बाइक है जिसका माइलेज बहुत ही अच्छा है। और उतना ही नहीं, ये बाइक की सीटिंग पोजीशन भी कंफर्टेबल है और सस्पेंशन का सेटअप भी बहुत ही अच्छा है, जिसके वजह से आप लोगों को एक कंफर्टेबल राइड मिलेगी। और ये बाइक के अंदर कुछ न्यू चेंजेस होने के वजह से ये बाइक दिखने में भी अच्छी लगती है। सी टी 125X में आपको 124.4 सीसी का एयर कूल इंजन मिल जाएगा, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 10.7 bhp का and 11 newton metre torque generate करता है। ये बाइक के अंदर 5 गियर्स है और ये इंजन माइलेज डिलीवर करता है 60 से लेके 65 kmpl के बीच में। ये इंजन सेम है जो आप लोगों को बजाज पल्सर 125 के अंदर मिल जाएगा, बट इस इंजन के अंदर थोड़े से चेंजेस किए हैं बजाज ने, जिसकी वजह से इसका माइलेज आप लोगों को बहुत ही अच्छा मिलेगा। इंजन में आप लोगों को अभी भी थोड़े बहुत वाइब्रेशन तो मिल ही जाएंगे, बट बाइक का पिकअप बहुत ही अच्छा है। सी टी 125X का latest on road price range है मेरे यहाँ पर 94,000 से लेकर 98,000 के बीच में, तो 1 लाख के बजट के अंदर ये बाइक आ जाती है और स्टिल माइलेज भी बहुत ही अच्छा डिलीवर करती है, साथ में इसका पावर भी बहुत ही अच्छा है। बाइक का वेट है 130 केजीज का और आपकी सेफ्टी के लिए आपको ये बाइक के अंदर CBS ब्रेकिंग टेक्नोलॉजी मिल जाएगी और बाइक को लेने के बाद मेंटेन करना तो बहुत सस्ता है। तो चलिए अभी बात करते हैं नेक्स्ट बाइक के बारे में। तो नंबर 8 पर है होंडा लीवो। ये एक कम्यूटर बाइक है और ये बाइक के अंदर आप लोगों को एक बेस्ट इन क्लास इंजन मिल जाएगा जो बहुत ही अच्छा माइलेज डिलीवर करता है और ये बाइक लॉन्ग लास्टिंग भी है, साथ में ये बाइक की बिल्ड क्वालिटी भी अच्छी है, जिसकी वजह से ये बाइक बेस्ट चॉइस हो जाती है खास करके यंगस्टर्स के लिए। होंडा लीवो में आपको 110 सीसी का एयर कूल इंजन मिल जाएगा जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 8.67 bhp का एंड 9.3 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। ये बाइक के अंदर 4 गियर्स है और ये इंजन माइलेज डिलीवर करता है 60 से लेके 65 kmpl के बीच में। इंजन इसका स्मूथ है और इसकी पावर डिलीवरी भी स्मूथ है। लीवो का latest on road price range है मेरे यहाँ पर 95,000 से लेकर 1 लाख इसके टॉप मॉडल का और बाइक का वेट है 113 केजीज का। आपकी सेफ्टी के लिए आपको ये बाइक के अंदर CBS ब्रेकिंग टेक्नोलॉजी मिल जाएगी और कुछ मॉडर्न यूजफुल फीचर्स भी आप लोगों को ये बाइक के अंदर मिल जाएंगे। बाइक की सीटिंग पोजीशन कंफर्टेबल है rider as well as pillion दोनों के लिए भी, और ये बाइक दिखने में भी अच्छी लगती है, जिसकी वजह से ये बाइक यंगस्टर्स को पसंद आ सकती है। तो चलिए अभी बात करते हैं नेक्स्ट बाइक के बारे में। तो नंबर 7 पर है हीरो स्प्लेंडर प्लस या फिर स्प्लेंडर प्लस एक्सटेक। ये एक माइलेज बाइक है और ये बाइक मैं उनको रिकमेंड करूंगा जिनको एक ऐसी बाइक चाहिए जिसका इंजन बहुत ही अच्छा हो और बहुत ही अच्छा माइलेज भी डिलीवर करता हो, साथ में जो बाइक के अंदर आप लोगों को सारे लेटेस्ट मॉडर्न फीचर्स मिल जाए, बट वो बाइक का ऑन रोड प्राइस रेंज 1 लाख के अंदर होना चाहिए, तो साथ में बाइक को लेने के बाद मेंटेन करना भी सस्ता होना चाहिए। तो ये बाइक मैं आपको रिकमेंड करूंगा। स्प्लेंडर प्लस में आपको 97.2 सीसी का एयर कूल इंजन मिल जाएगा जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 7.9 bhp का एंड 8.05 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। ये बाइक के अंदर चार गियर्स है और ये इंजन माइलेज डिलीवर करता है 65 से लेके 70 kmpl के बीच में। अगर आप लोग थोड़ा सा सही तरीके से चलाओ तो आप लोगों को और भी अच्छा माइलेज मिल सकता है। बाइक का वेट है 112 kg का और आपकी सेफ्टी के लिए आपको ये बाइक के अंदर IBS ब्रेकिंग टेक्नोलॉजी भी मिल जाएगी। स्प्लेंडर प्लस का लेटेस्ट ऑन रोड प्राइस रेंज है मेरे यहाँ पर 90,000 से लेके 94,000 के बीच में। और हाँ, अगर आप लोगों को बहुत सारे लेटेस्ट फीचर्स चाहिए तो आप लोग स्प्लेंडर प्लस एक्सटेक के लिए जा सकते हो, जिसका latest on road price range है मेरे यहाँ पर 92,000 से लेके 98,000 के बीच में। और ये बाइक एज अ यंगस्टर आपको पसंद आएगी और साथ में आपके पापा को भी ये बाइक पसंद आएगी और ये बाइक आराम से सालों तक निकल जाएगी। तो चलिए अभी बात करते हैं नेक्स्ट बाइक के बारे में। तो नंबर छः पर है हीरो एच एफ डिलक्स। ये एक कम्यूटर बाइक है और ये बाइक जो है मैं उनको रिकमेंड करूंगा जिनको बेस्ट इन क्लास माइलेज तो चाहिए बट उनको कम बजट में एक अच्छी बाइक चाहिए जिसका इंजन अच्छा हो एंड रिलायबल भी हो, तो ये बाइक मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा। वैसे ये बाइक के अंदर आप लोगों को लेटेस्ट फीचर्स थोड़े से कम ही मिलेंगे, जिसकी वजह से इसका प्राइस रेंज बहुत ही कम हो जाता है। लाइक इसका latest on road price range है मेरे यहाँ पर सिक्सटी थाउजेंड से लेकर सिक्सटी फाइव थाउजेंड के बीच में। यस, ये बाइक दिखने में कुछ कुछ स्प्लेंडर प्लस जैसी ही दिखती है और इसके अंदर इंजन भी आप लोगों को सेम मिल जाएगा, लाइक 97.2 सीसी का एयर कूल इंजन जो कि ऑलमोस्ट सेम पावर जनरेट करता है, लाइक 7.91 bhp का एंड 8.05 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। ये बाइक के अंदर चार गियर्स है और ये इंजन माइलेज डिलीवर करता है 65 से लेके 70 kmpl के बीच में। बाइक की डिजाइनिंग बहुत ही अच्छी है और बाइक की बिल्ड क्वालिटी भी बहुत ही अच्छी है। एक तरीके से मैं आपको बोल सकता हूँ कि रॉक सॉलिड, जिसके वजह से आप लोग ये बाइक को लेकर आराम से सालों तक चला सकते हो। बाइक का वेट है 112 kg का और आपकी सेफ्टी के लिए आपको ये बाइक के अंदर हीरो की IBS ब्रेकिंग टेक्नोलॉजी मिल जाएगी। और ये बाइक की सीट हाइट भी लो है, जिसके वजह से एक शॉर्टर राइडर के लिए ये बाइक कंफर्टेबल हो जाती है। ये बाइक की सेल्स ज़्यादा करके रूरल एरियाज में होती है और ये बाइक वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है। बट स्टिल अगर आप लोगों का बजट कम है तो आप लोग ये बाइक के लिए जा सकते हो। तो चलिए अभी बात करते हैं नेक्स्ट बाइक के बारे में। तो नंबर पाँच पर है होंडा एस पी वन ट्वेंटी फाइव। ये एक माइलेज बाइक है और ये बाइक मैं उनको रिकमेंड करूंगा जिनको सारी की सारी चीज़ें बैलेंस चाहिए, मीन्स कि आपको इंजन से बहुत ही अच्छा माइलेज चाहिए, अच्छा and trustable and reliable engine चाहिए, साथ में लेटेस्ट फीचर्स भी होने चाहिए और बाइक का लुक दिखने में बहुत ही अच्छा होना चाहिए। तो और हाँ, ये बाइक की सिटिंग पोजीशन भी बहुत ही अच्छी है। एस पी वन ट्वेंटी फाइव का latest on road price range है मेरे यहाँ पर वन लाख एंड थ्री थाउजेंड से लेकर वन लाख एंड नाइन थाउजेंड के बीच में। बाइक की बिल्ड क्वालिटी अच्छी है और बेस्ट इन क्लास इंजन आप लोगों को ये बाइक के अंदर मिल जाएगा। लाइक एस पी वन में आपको 124 सीसी का एयर कूल इंजन मिल जाएगा, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 10.72 bhp का and 10.9 newton metre torque generate करता है। ये बाइक के अंदर पांच गियर्स है और ये इंजन माइलेज डिलीवर करता है 65 से लेके 70 kmpl के बीच में। बाइक का वेट है 116 kg का और आपकी सेफ्टी के लिए आपको ये बाइक के अंदर CBS ब्रेकिंग टेक्नोलॉजी भी मिल जाएगी। सीट इसकी बहुत ही बड़ी है और स्पेशियस भी है, जिसके ऊपर आराम से तीन लोग बैठ सकते हैं। और ये बाइक यंगस्टर्स को ज़्यादा करके पसंद आती है क्योंकि बाइक दिखने में अच्छी लगती है और इसके अंदर फीचर्स भी अच्छे हैं, उसके वजह से एस पी वन ट्वेंटी फाइव के न्यू मॉडल में बहुत ही अच्छे चेंजेस हुए हैं, जिसके वजह से ये बाइक अब आपको और भी ज़्यादा पसंद आएगी। तो चलिए अभी बात करते हैं नेक्स्ट बाइक के बारे में। तो नंबर चार पर है टी वी एस स्पोर्ट्स। ये एक माइलेज बाइक है और ये बाइक मैं उनको रिकमेंड करूंगा जिनको बहुत ही कम बजट में एक अच्छी इंजन, अच्छे पावर और साथ में बेहतरीन माइलेज वाली बाइक चाहिए। तो वैसे टी वी एस ने ये बाइक के अंदर थोड़े बहुत ग्राफिकल चेंजेस किए हैं, जिसके वजह से ये बाइक दिखने में थोड़ी और भी ज़्यादा अच्छी लगती है। बट ये बाइक के अंदर मॉडर्न फीचर्स आप लोगों को बहुत ही कम मिलेंगे। बट स्टिल अगर आप लोगों को एक अच्छा इंजन चाहिए जो अच्छा माइलेज दे दे तो ये बाइक मैं आपको रिकमेंड करूंगा। लाइक टी वी एस स्पोर्ट्स में आपको 110 सीसी का एयर कूल इंजन मिल जाएगा, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 8.18 bhp का and 8.7 newton metre torque generate करता है। ये बाइक के अंदर चार गियर्स है और ये इंजन माइलेज डिलीवर करता है 65 से लेकर 70 kmpl के बीच में। यस, ये इंजन का पावर बहुत ही कम है, जैसे आप लोगों ने ऑलरेडी देखा, और इंजन के अंदर थोड़े बहुत वाइब्रेशन भी मिल जाएंगे। बट ये बाइक अपने माइलेज के लिए फेमस है। टीवीएस स्पोर्ट्स का latest on road price range है मेरे यहाँ पर 80,000 से लेके 92,000 के बीच में। और इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में आपको इको मोड मिल जाएगा, जिसको अगर आप लोग ध्यान में रख के चलाओगे तो आप लोगों को बहुत ही अच्छा माइलेज मिल सकता है। बाइक का वेट है 112 केजीज का और आपकी सेफ्टी के लिए आपको ये बाइक के अंदर एसबीटी ब्रेकिंग टेक्नोलॉजी भी मिल जाएगी। तो चलिए अभी बात करते हैं नेक्स्ट बाइक के बारे में। तो नंबर तीन पे है टीवीएस स्टार सिटी प्लस। ये एक कम्यूटर बाइक है और ये बाइक मैं उनको रिकमेंड करूंगा जिनको एक अच्छे लुक वाली, कुछ मॉडर्न फीचर्स वाली और साथ में बेहतरीन माइलेज वाली बाइक चाहिए। तो स्टार सिटी प्लस का latest on road price range है मेरे यहाँ पर 88,000 से लेके 95,000 के बीच में। जैसे मैंने आप लोगों को ऑलरेडी पहले ही बोला कि बाइक दिखने में तो अच्छी लगती ही है, बट इसकी सीटिंग पोजीशन भी बहुत ही अच्छी है। राइडर एंड पिलियन दोनों के लिए भी स्टार सिटी प्लस में आपको 110 सीसी का एयर कूल इंजन मिल जाएगा, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 8.08 bhp का and 8.7 newton metre torque generate करता है। ये बाइक के अंदर चार गियर्स है और ये इंजन माइलेज डिलीवर करता है 65 से लेके 70 kmpl के बीच में। ये इंजन सेम है जो आपको टीवीएस स्पोर्ट्स में भी मिल जाएगा, बट ये बाइक का लुक थोड़ा सा अलग है और इसके अंदर फीचर्स भी आप लोगों को अच्छे मिल जाते हैं।
जिसकी वजह से अगर आप लोगों को थोड़े से बेटर फीचर चाहिए तो आप लोग ये बाइक के लिए जा सकते हो। बाइक का वेट है 115 केजीज का और आपकी सेफ्टी के लिए आपको ये बाइक के अंदर एसबीडी ब्रेकिंग टेक्नोलॉजी भी मिल जाएगी। इसकी बिल्ड क्वालिटी ओके है और इसको सिटी ट्रैफिक में चलाना ईजी है, जिसके वजह से आप लोग ये बाइक को चूज कर सकते हो। तो चलिए अभी बात करते हैं नेक्स्ट बाइक के बारे में। तो नंबर दो पर है बजाज प्लेटिना 110। ये एक माइलेज बाइक है और ये बाइक इंडिया में खास करके फेमस है इसके अच्छे माइलेज के वजह से, और अब से ये बाइक में आप लोगों को अच्छी सेफ्टी भी मिल जाती है, तो जिसके वजह से मैं आप लोगों को ये बाइक रिकमेंड करूंगा, खास करके यंगस्टर्स को जिनको अच्छा माइलेज चाहिए, साथ में अच्छी सेफ्टी भी चाहिए और जिनको कभी कभार हाईवे पर भी बाइक चलानी है, तो साथ में लेने के बाद ये बाइक को मेंटेन करना भी बहुत ही सस्ता है और इसके स्पेयर पार्ट्स भी बहुत ही सस्ते हैं। प्लेटिना 110 में आपको 115.45 सीसी का एयर कूल इंजन मिल जाएगा, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 8.44 bhp का एंड 9.81 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। ये बाइक के अंदर पांच गियर्स है और ये इंजन माइलेज डिलीवर करता है 70 से लेके 75 kmpl के बीच में। यस, इसके टॉप मॉडल में आप लोगों को पांच गियर्स मिल जाएंगे और बाकी के मॉडल्स में आप लोगों को चार गियर्स मिल जाएंगे। इंजन की पावर एंड परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छी है, बट इंजन के अंदर आप लोगों को वाइब्रेशन मिलेंगे। प्लेटिना 110 में आपको पांच गियर्स मिल जाते हैं, जिसके वजह से आप लोग हाईवे पर अच्छी स्पीड में बाइक चला सकते हो। प्लेटिना 110 का latest on road price range है मेरे यहाँ पर 83,000 से लेकर 1 लाख इसके टॉप मॉडल का, जिसके अंदर आप लोगों को एबीएस मिल जाएगा। और हाँ, ये एबीएस के वजह से आप लोगों की बाइक स्किड नहीं होगी और आप लोग सेफली बाइक चला भी पाओगे और सेफली बाइक को रुका भी पाओगे। और बाइक का वेट है 122 केजीज का। तो चलिए बात करते हैं अभी फाइनली अपनी लास्ट बाइक के बारे में, जो सबसे बेस्ट माइलेज डिलीवर करती है। तो फाइनली नंबर एक पर है बजाज प्लेटिना 100। ये एक माइलेज बाइक है और जैसे आप लोगों ने सुना वैसे ही ये बाइक सबसे बेस्ट माइलेज देती है बाकी सब बाइक्स के मुकाबले। बट हाँ, ये बाइक के अंदर आप लोगों को फीचर्स बहुत ही कम मिलेंगे और ये बाइक का लुक नॉर्मल है। ये बाइक कुछ कुछ दिखने में प्लेटिना 110 जैसी ही लगती है, बट इसकी सीटिंग पोजीशन अच्छी है और इसका सीटिंग कंफर्ट भी अच्छा है। साथ में इसके सस्पेंशन का सेटअप भी बहुत ही अच्छा है, जिसके वजह से आप लोगों को ये बाइक एक कंफर्टेबल राइड देगी। प्लेटिना 110 का latest on road price range है मेरे यहाँ पर 75,000 से लेकर 88,000 के बीच में। इसकी बिल्ड क्वालिटी ठीक है और बाइक की सीट बहुत ही बड़ी एंड स्पेशियस है, जिसके ऊपर आराम से तीन लोग बैठ सकते हैं। प्लेटिना में आपको 102 सीसी का एयर कूल इंजन मिल जाएगा, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 7.9 bhp का एंड 8.34 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। ये बाइक के अंदर चार गियर्स है और ये इंजन माइलेज डिलीवर करता है 75 से लेके 80 kmpl के बीच में।
यस, सही सुना आप लोगों ने, आप लोगों को 80 kmpl तक का माइलेज मिल सकता है। बट अगर आप लोग इसको थोड़ा सा सही तरीके से चलाओ तो शायद से ये माइलेज 80 प्लस kmpl भी जा सकता है। प्लेटिना बहुत ही अच्छा माइलेज डिलीवर करती है, जिसके वजह से माइलेज लवर्स की ये बेस्ट चॉइस है और कंफर्ट भी इसका अच्छा है। बाइक का वेट है 117 केजीज का और आपकी सेफ्टी के लिए आपको ये बाइक के अंदर CBS ब्रेकिंग टेक्नोलॉजी भी मिल जाएगी। So guys that's it from my side. ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा ये मुझे नीचे comment करके बताइएगा। Thank you so much guys for watching, bye bye and congratulation for your new bike.